हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं परवीन सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार सीईटी एग्जाम के लिए science की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। आप सभी लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि science के साथ साथ हमने जो टेक्नोलॉजी वाला पोर्शन है, जिसके अंतर्गत space technology, information technology, defence technology को हम पढ़ रहे हैं। स्पेस टेक्नोलॉजी कंप्लीट हो चुका है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंप्लीट है। उसके बाद में अब हमने शुरू किया है defence technology. Defence technology के बारे में हमने जो है बिल्कुल बेसिक जो जानकारी होनी चाहिए कि हमारा रक्षा विभाग क्या होता है, रक्षा मंत्रालय के जो अभी मंत्री है वो कौन है, उसके सचिव है वो कौन है, उसके अंतर्गत आने वाले अलग अलग जो पांच विभाग है उन विभागों के प्रमुख कौन से होते हैं, इन सभी के बारे में अपन ने बात करी। ठीक है, इसके बाद में हमने जो है प्रमुख मिसाइलों के जो वर्गीकरण के बारे में बात करी थी। उसके बाद हमने क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइलों को समझा था। फिर मिसाइलों की जो पूरी क्रियाविधि है यानी मैकेनिज्म ऑफ मिसाइल्स है उसको अपन ने कंप्लीटली देखा था। और उसके बाद में हमने जो है कुछ प्रमुख मिसाइलों को पढ़ा है। लाइक जैसे सबसे पहले हमने पृथ्वी मिसाइल के बारे में पढ़ा, उसके बाद में हमने अग्नि मिसाइल के बारे में पढ़ा, त्रिशूल मिसाइल के बारे में पढ़ा। आज हम आकाश है, नाग है, इस प्रकार की और भी कुछ मिसाइलों के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ आपको बता दूं कि ये जो पोर्शन है ये आपके फर्स्ट ग्रेड के science वाले पोर्शन में भी काम का है। अभी हाल ही में मैं एक बुक लिख रहा हूं, उसके लिए कार्य कर रहा था और उस बुक के अंदर मतलब प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चंस रहेंगे, तो उसके अंदर दो हज़ार बाईस का जो आपका फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम हुआ था उसके अंदर अग्नि फोर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था कि अग्नि फोर के लिए निम्नलिखित में से सत्य है, और वहां पर ये आपका दे रखा था I R B M, फिर एम आर बी एम और आई सी बी एम, इस प्रकार से चार ऑप्शन थे, वो पूरे पूरे फॉर्मेट में लिखे हुए थे। तो I R B M intermediate range ballistic missile इसका आंसर होगा और ये आपके फर्स्ट ग्रेड दो हज़ार बाईस में पूछा गया था। तो इस प्रकार से जो भी क्वेश्चंस आपको बताए जा रहे हैं यहाँ पर या जो पढ़ाया जा रहा है वो सभी चीजें सीधे सीधे एग्जाम के अंदर पूछी जाएगी। आप चाहे तो आर ए एस एग्जाम का कोई भी पेपर उठाकर देख लीजिए, और आपको पता है कि आर ए एस एग्जाम की भी जो डेट है वो घोषित हो चुकी है, दो हज़ार पच्चीस में फरवरी में है। तो आप अभी से ही जो है इन चीजों को तैयार करना शुरू कर दीजिए। ठीक है, चलिए अब हम शुरू करते हैं फाइनली। तो आकाश के बारे में आज की हेडिंग डालेंगे, आकाश मिसाइल। किसके बारे में बात करेंगे? तो आकाश मिसाइल के बारे में बात करेंगे।
आकाश। अब देखिएगा आकाश मिसाइल है क्या और इसकी जो भी जानकारी आपको याद रखनी है वो सब बता दी जाएगी। आकाश मिसाइल बेसिकली, जैसा इसका नाम, आकाश कहाँ है, ऊपर की तरफ हवा में, सीधे से बात ऐसे कहें तो तो सतह से हवा में मार करने वाली ये एक मध्यम दूरी की सुपरसोनिक मिसाइल है। कैसी मिसाइल है? सुपरसोनिक मिसाइल है। यानी इसके जो मैक की वैल्यू है, इसका जो मैक नंबर है वो टू पॉइंट फाइव है, ठीक है। और यह एक क्रूज मिसाइल है। कैसी मिसाइल है? क्रूज मिसाइल है। ये एक युद्धक मिसाइल है और परंपरागत जो हथियार है उनको ले जाने में ये सक्षम है। साथ ही साथ इसकी अगर परास की बात की जाए तो जहां पर त्रिशूल की जो परास थी वो बारह किलोमीटर तक थी, लेकिन अगर मैं बात करूं आकाश मिसाइल की तो इसकी परास है पच्चीस से तीस किलोमीटर तक की ऊंचाई पर जाने की। और यह जो है कमांड गाइडेंस सिस्टम और जो राजेंद्र रडार है, जो कि एक स्वदेशी रडार है, भारत देश के डी आर डी ओ के द्वारा विकसित किया गया स्वदेशी जो राजेंद्र रडार है उससे लेस ये मिसाइल है। कौन सी? आकाश मिसाइल है। और ये जो है रैमजेट रॉकेट जो होते हैं उन रैमजेट रॉकेटों के द्वारा इसका इंजन प्रणोदित किया जाता है। क्लियर? ये तमाम जानकारियां आपको आकाश मिसाइल के बारे में याद रखनी है। तो आप लिखना शुरू करेंगे। सतह से हवा में हवा में मार करने, सतह से हवा में मार करने वाली मध्यम इंटरमीडिएट, ठीक है, तो मार करने वाली मध्यम दूरी की मध्यम दूरी की क्या है, तो मध्यम दूरी की सुपरसोनिक, मध्यम दूरी की सुपरसोनिक, और सुपरसोनिक है तो इसका मैक नंबर होगा टू पॉइंट फाइव मैक इसका, ठीक है। देखिए तो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, क्रूज मिसाइल है, ठीक। यह एक युद्धक मिसाइल है, यह एक युद्धक मिसाइल है और युद्धक मिसाइल है उसी के साथ में जो परंपरागत हथियार है उनको ले जाने में सक्षम, तो जो परंपरा परंपरागत हथियार ले जाने में, परंपरागत हथियार ले जाने में सक्षम है। ठीक है, परंपरागत हथियारों को ले जाने में ये सक्षम है। इसी के साथ में अगर मैं बात करूं इसके प्रास की, तो इसकी प्रास है पच्चीस से तीस किलोमीटर। ठीक, ये याद रखना है। और इसके बाद में जो हमारा रैमजेट इंजन है और राजेंद्र रडार से ये लेस है, वो आगे पॉइंट लिखवा देता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लीजिए। ठीक, देखिए अब हम लिखते हैं कि यह कमांड गाइडेंस एवं यह कमांड गाइडेंस सिस्टम तथा राजेंद्र रडार, ये नाम याद रखना भाई, राजेंद्र रडार से लेस मिसाइल है। ठीक है, तो ये आकाश मिसाइल जो है वो राजेंद्र रडार और कमांड गाइडेंस सिस्टम से लेस है। इसमें ध्यान रखना, ये जो राजेंद्र रडार है ये कैसा रडार है, तो यह स्वदेशी रडार है। ठीक, हो सकता है पूछ लिया जाए कि स्वदेशी राजेंद्र रडार से लेस कौन सी मिसाइल है, तो वहां ये आपको आकाश मिसाइल टिक करनी है। इसके बाद में ramjet rocket, ramjet rocket engine द्वारा इंजन द्वारा प्रणोदित। ठीक है, तो ये जो है रैमजेट रॉकेट इंजन के द्वारा प्रणोदित मिसाइल है। कौन सी? आकाश मिसाइल। क्लियर, तो ये आकाश मिसाइल का आपका यहीं पर विवरण कंप्लीट होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लीजिए। हालांकि मैं इन सभी मिसाइलों का, जो भी अभी मिसाइलें बताई जा रही है जिनके डायग्राम अभी नहीं ला रहा हूं, वो एक साथ ही सभी मिसाइलों के डायग्राम मैं आपको बता दूंगा। और उस वीडियो के अंदर क्या करेंगे कि डायग्राम के माध्यम से पूरा ओवरव्यू ले लेंगे, जो अभी पॉइंट लिख रहे हैं वो, तो उससे क्या बेनिफिट होगा, रिवीजन भी हो जाएगा, डायग्राम भी दिख जाएंगे। क्लियर, तो चित्रों के माध्यम से उसका दोहरान कार्य अपन करेंगे। अब देखो, आकाश के बाद में हमारे पास में आ जाती है नाग मिसाइल। कौन सी मिसाइल आती है? नाग मिसाइल।
अब हम नाग के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? नाग के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, नाग के बारे में बात करें तो डी आर डी ओ के द्वारा जो आई जी एम डी पी प्रोग्राम चलाया गया था उसके तहत विकसित की गई ये जो नाग है वो एक टैंक रोधी गाइडेड क्रूज मिसाइल है। कैसी है? टैंक रोधी गाइडेड क्रूज मिसाइल है। और इसे किसने विकसित किया? डी आर डी ओ ने। किस प्रोग्राम के तहत? आई जी एम डी पी प्रोग्राम के तहत। तो आप लिखेंगे डी आर डी ओ द्वारा डी आर डी ओ द्वारा आई जी एम डी पी आई जी एम डी पी के तहत के तहत विकसित टैंक रोधी विकसित टैंक रोधी, कैसी है? टैंक रोधी गाइडेड गाइडेड क्रूज मिसाइल है। ठीक है, तो डी आर डी ओ के द्वारा आई जी एम डी पी के तहत टैंक रोधी गाइडेड मिसाइल जो विकसित की गई थी वो ये है। और कैसी मिसाइल है? क्रूज मिसाइल है। ठीक, अगर मैं बात करूं इसके रेंज की, यानी इसकी प्रास कितनी है, तो इसकी प्रास की बात करते हैं तो इसकी प्रास है तीन से सात किलोमीटर। कितनी है? तीन से सात किलोमीटर। ठोस प्रणोदक का इसके अंदर उपयोग किया जाता है, ठोस प्रणोदक का उपयोग। ठीक है, तो ठोस प्रणोदक का इसके अंदर उपयोग किया जाता है। और ये जो नाग है, ये जैसा इसका नाम है नाग, जैसा इसका नाम वैसा इसका काम। नाग ये कहता है कि मुझे दागोगे, मुझे दागोगे तो फिर मुझे भूल जाना, फिर मुझे भूल जाना, क्योंकि फिर मैं कंट्रोलेबल नहीं हूं, फिर मैं दुश्मन को उड़ा कर ही घर लौटूंगा। तो जैसे हमारे पास में क्या था, एक नारा है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, वैसे ही ये नाग कहता है तुम मुझे दाग दो, तुम मुझे दाग दो मैं लक्ष्य को उड़ा दूंगा, तुम मुझे दाग दो मैं लक्ष्य को उड़ा दूंगा। तो ये भैया जो नाग मिसाइल है इसके बारे में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सगला ने याद रखना पड़ी। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके ऊपर यू पी एस सी तक ने क्वेश्चन पूछा कि निम्नलिखित में से कौन सी मिसाइल है जिसका ये सिद्धांत है या ये थ्योरी है उसकी कि दागो और भूल जाओ, तो वो एक है ये भैया नाग।
कौन है? नाग। अब नाग का, का नाम ही सुन के डर लगता है बच्चों को, तो भैया इससे डरना जरूरी है। तो यहीं पर स्टार डाल के इसका सिद्धांत लिखवा रहा हूं। अरे जितने स्टार डलवाए ना, ये स्टार भैया सीधे सीधे पूछे गए हैं। तो लिखेंगे स्टार के अंदर क्या, इसका सिद्धांत। इसका सिद्धांत कैसा है? इसका सिद्धांत है दागो और भूल जाओ। लिखो दागो और भूल जाओ। मतलब ये कहता है कि अगर मुझे दाग दिया, एक बार तुमने छोड़ दिया, फिर मैं, तुम सोचोगे कि मेरे पकड़ में आ गए, नहीं भैया मैं फिर किसी के पकड़ में नहीं आऊंगा। तो ये नाग बाबा कहते हैं दागो और भूल जाओ, है ना। ब्लैक पेन से दिखा देता हूं, दिख नहीं रहा होगा। दागो और भूल जाओ। तो ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिद्धांत इसका पूछा जाता है। तो कौन सी मिसाइल है जिसका सिद्धांत ये है कि दागो और भूल जाओ, तो वो है नाग मिसाइल। क्लियर? चलिए इसको लिख लीजिए, फिर अपन जो है इसके आगे बात करते हैं। इसके अंदर बहुत सारी ऐसी नई नई चीजें इसमें जो है ऐड की गई थी। इसका नाम नाग क्यों है, या इस पर भी कई बार क्वेश्चन आ चुका है। देखिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, तो इसके अंदर क्या होता है, बेसिकली जो नाग मिसाइल है ये अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली जो होती है, अवरक्त प्रतिबिंबन मतलब कि इंफ्रा इंफ्रारेड जो रेज आ रही है उसकी वजह से प्रतिबिंब बना सके, ठीक, इतना याद रखना है। तो अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली जो है उसका उपयोग इसके अंदर किया जाता है, और जिससे क्या होगा कि दिन रात किसी भी समय हम जो है इस नाग मिसाइल का उपयोग कर पाएंगे। अदरवाइज हमने जैसा कि बॉर्डर पिक्चर के अंदर देखा है कि सनी देओल जो है जैकी श्रॉफ से कहते हैं कि हमारे लिए फाइटर प्लेन भेजो, लेकिन वो फाइटर प्लेन रात में उड़ने में सक्षम होते नहीं है और इसीलिए सुबह तक इंतजार करना होता है। समझ में आई बात? लेकिन ये जो नाग मिसाइल है इसके लिए रात को इंतजार या दिन को इंतजार करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली जो है उसका उपयोग किया जाता है। तो चलिए इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से। क्या करेंगे तो इसमें इसमें अवरक्त प्रतिबिंबन अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली, ठीक है, तो इसमें अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली का उपयोग किया जाता है, ठीक है, इसका उपयोग किया जाता है जिससे जिससे इसे दिन रात इसे दिन रात किसी भी समय किसी भी समय उपयोग दिन रात किसी भी समय उपयोग किया जा सकता है, किया जा सकता है। क्लियर, ये बात हमें याद रखनी है। इसके बाद में नेक्स्ट जो इस पर क्वेश्चन आया है वो ये आया है कि बेसिकली इसका नाम क्या है, यानी ये जो नाग है ये इसी का एक आगे जाकर के हमने जो नया वर्जन निकाला है हेलीकॉप्टर नाग, वो क्या है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप लिखेंगे नाग का नाग का वायुसेना, क्या नाग का वायुसेना संस्करण, वायुसेना संस्करण हेलिना, कौन सा, हेलिना। और ये जो हेलिना है इसका मतलब होता है हेलीकॉप्टर नाग, ठीक है, हेलीकॉप्टर नाग। और ये पूछा गया है कि हेलीकॉप्टर नाग जो है वो किसका वायुसेना संस्करण है, तो वो नाग मिसाइल का, तो हेलिना कहलाता है, ठीक, हेलिना कहलाता है, ये बात याद रखें। और हेलिना का मतलब क्या है, तो इसका मतलब होता है हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर नाग, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। इसके बाद में नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास में आ जाता है क्या, तो इसके प्रक्षेपण के लिए, इसके प्रक्षेपण के लिए, इसके प्रक्षेपण के लिए थर्मल इमेजर, क्या, थर्मल इमेजर से लैस, थर्मल इमेजर से लैस विशेष वाहन है इसके लिए, ठीक है, स्पेशल व्हीकल, विशेष वाहन, विशेष वाहन नामिका। क्या नाम है उस विशेष वाहन का? नामिका। अब देखो हेलिना पर क्वेश्चन आ चुका है तो मुझे लग रहा है अब नामिका पर क्वेश्चन आएगा। और नामिका की फुल फॉर्म जो है वो ये है कि Nag missile, Nag missile carrier, Nag missile carrier जो है उसी का अपन ने क्या करा है, तो आगे वाले तीन तीन वर्ड देखो, ना, इधर से मी, इधर से का, तो क्या बन गया? ना मी का। ठीक, ये बात हमें याद रखनी है कि जो नामिका है उसका मतलब होता है नाग मिसाइल कैरियर, नामिका। ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है, का प्रयोग किया जाता है। तो ये बात हमें याद रखनी है, प्रयोग किया जाता है। ये चीज हमें याद रखनी है कि जो नाग मिसाइल है उसके प्रक्षेपण के लिए जो विशेष वाहन है वो है नामिका, और उसका मतलब है नाग मिसाइल कैरियर। और इसका जो वायुसेना संस्करण है उसे हेलिना कहा जाता है, फुल फॉर्म है हेलीकॉप्टर नाग। और इसके बाद में इसके अंदर अवरक्त प्रतिबिंबन प्रणाली उपयोग में लाई गई है, जिसके कारण ये दिन या रात किसी भी समय उपयोग में लाया जा सकता है। क्लियर। इसी के साथ याद रखना इसका सिद्धांत है दागो और भूल जाओ, ठोस प्रणोदक का उपयोग किया जाता है। परास है तीन से लेकर सात किलोमीटर। और डी आर डी ओ के द्वारा आई जी एम डी पी के तहत विकसित जो टैंक रोधी गाइडेड क्रूज मिसाइल है वो है नाग। ठीक, ये नाग के बारे में विशेष विवरण था, आप नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम जो है नाग के बाद में आगे चलते हैं और जिसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है सांगरिका। क्या? सांगरिका। और सांगरिका को अपन अच्छे से समझेंगे कि ये सांगरिका है क्या। चलिए देखिएगा, तो सांगरिका जो है वो पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाने वाली एक बैलिस्टिक मिसाइल है। क्या? सांगरिका जो है वो पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाती है और पनडुब्बी जो है वो पानी में होती है। ठीक है, इसका मतलब पानी से इसे प्रक्षेपित किया जाता है और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। और ऐसा कहा जाता है कि जो शौर्य मिसाइल है वो शौर्य मिसाइल बेसिकली इसी सांगरिका का जमीनी संस्करण है। और सांगरिका को के फिफ्टीन सांगरिका भी कहा जाता है। नाभिकीय हथियारों को ले जा सकती है। इसके रेंज की बात करें तो सात सौ किलोमीटर तक है और दो चरणों वाले जो ठोस प्रणोदक होते हैं उनका उपयोग इसके अंदर किया जाता है। तो आप अब हेडिंग डालेंगे के फिफ्टीन के फिफ्टीन सागरिका। ठीक है, ये बात हमें याद रखनी है के फिफ्टीन सागरिका के बारे में। तो सबसे पहले तो ये याद रखना कि इसे प्रक्षेपित कहां से किया जाएगा, तो पनडुब्बी, क्या पनडुब्बी से प्रक्षेपित से प्रक्षेपित की जाने वाली की जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक, तो ये क्या है, ये हमारे पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाने वाली एक बैलिस्टिक मिसाइल है। साथ ही साथ इसमें याद रखना कि यह जो है बेसिकली शौर्य मिसाइल जो है वो इसका क्या है, सागरिका का तो जमीनी संस्करण है, इसका जमीनी संस्करण है। ठीक, इसके अगर परास की बात की जाए यानी रेंज, तो सागरिका की जो रेंज है वो कितनी है, सात सौ किलोमीटर। कितनी है, सात सौ किलोमीटर इसकी रेंज है। और नाभिकीय हथियारों नाभिकीय हथियारों को वहन करने वहन करने में सक्षम है। ठीक है, तो ये नाभिकीय हथियारों को वहन करने में सक्षम है। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि दो चरणों दो चरणों वाले ठोस प्रणोदकों, क्या दो चरण वाले ठोस प्रणोदकों का उपयोग। ठीक, तो ये बात हमें याद रखनी है के फिफ्टीन सागरिका के बारे में या सागरिका मिसाइल के बारे में कि पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है। शौर्य मिसाइल जो है वो इसी का क्या है, जमीनी संस्करण है। परास इसकी सात सौ किलोमीटर है, नाभिकीय हथियारों को वहन करने में सक्षम है और दो चरणों वाले ठोस प्रणोदक जो होते हैं उनका इसके अंदर उपयोग किया जाता है। तो आज हमने आकाश मिसाइल, नाग मिसाइल और के फिफ्टीन सागरिका मिसाइल के बारे में बात करी है। इससे आगे के फोर और अन्य और भी मिसाइलें और रडार के बारे में अपन अगली क्लास के अंदर बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye, love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।